इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
Hello friends, once again welcome back to my channel Legalization Sir. So friend, जैसे कि हम Evidence Act में तथ्यों की सुसंगति के विषय में बात कर रहे थे, ठीक है, जहाँ पे हमने सेक्शन 10 तक के प्रोविजंस कवर कर लिए हैं। यदि आप नहीं देखे तो ऊपर आई बटन पर क्लिक करके या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे लिंक प्रोवाइड करने को Evidence Act की Playlist की, जहाँ पे आप जाके देख सकते हैं पूरे लेक्चर को। और साथ ही साथ मैं cpc के लेक्चर के भी, अ, लिंक प्रोवाइड कर दूंगा, आप वहां पे क्लिक करके उसमें Playlist में जाके पूरे वीडियो देख सकते हैं, पूरे लेक्चर कवर कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। तो सबसे पहले बात करें तो यहाँ पर सेक्शन 11 से लेकर सेक्शन 16 तक के प्रोविजंस कवर करेंगे आज, जिससे आपको पूरा डाउट क्लियर हो जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करें सेक्शन 11 की। तो सेक्शन 11 क्या कहता है कि वे तथ्य जो अन्यथा सुसंगत नहीं हैं वो कब सुसंगत हैं। अर्थात कोई तथ्य है जो डायरेक्टली सुसंगत नहीं है, लेकिन इतने उसके अस्तित्व या अनस्तित्व की क्या कर रहे हैं, पॉसिबिलिटी बना रहे हैं, तो वहाँ पे ये सुसंगत हो जाएंगे। तो यदि वे किसी विवादक तथ्य, अर्थात वे मतलब क्या है कि कोई तथ्य जो विवादक तथ्य सुसंगत तथ्य से क्या है, इररिलेवेंट है, अर्थात असंगत है। और यदि वे स्वयं में, अर्थात कोई तथ्य है, ठीक है ना, वो क्या कर रहे हैं, स्वयं में या फिर किसी अन्य तथ्यों के साथ क्या कर रहे हैं, स-, जोड़कर किसी विवादक तथ्य या सुसंगत तथ्य का क्या कर रहे हैं, अस्तित्व या अनस्तित्व अत्यंत अधिसंभाव्य बनाते हैं कि उसका अस्तित्व हो सकता है या फिर अनस्तित्व उसका हो सकता है उस फैक्ट का। तो ये क्या है कि वह तथ्य क्या हो जाएंगे, सुसंगत हो जाएंगे। कहाँ पे, सेक्शन 11 में। अब यहाँ पे क्या है, डायरेक्टली सुसंगत नहीं है, लेकिन यहाँ पे क्या है, उसके अस्तित्व और अनस्तित्व का ये इतनी पॉसिबिलिटी बना रहे हैं कि वो हो सकता है उसका अस्तित्व हो या फिर हो सकता है उसका अनस्तित्व हो, ठीक है। तो ये चीज़, अ, आपकी सुसंगत हो जाएगी, रिलेवेंट हो जाएगी सेक्शन 11 में। तो यहाँ पे बात करें जो सेक्शन 11 है वो उसको बोला जाता है Plea of Alibi. ये काफ़ी बार एग्जाम में पूछा जाता है सेक्शन 11 से संबंधित ये Plea of Alibi के बारे में, तो इसको आप याद रखिए, ठीक है। और यहाँ पे इसका Plea of Alibi का मतलब होता है अन्यत्र उपस्थिति, अर्थात क्राइम कहीं और हुआ है, ठीक है ना, और आप पे आरोप है कि आप वहाँ थे, लेकिन आप रियल में कहाँ थे, कहीं और थे। अब इसको हम एग्जाम्पल समझेंगे, आपको पूरा क्लियर हो जाएगा। अब यहाँ पे है एग्जाम्पल कि यह कि प्रश्न यह है कि का ने, ठीक है ना, अमुक दिन कलकत्ते में अपराध किया है और यह तथ्य कि उस दिन लाहौर में था सुसंगत है। अर्थात अब का पे क्या आरोप लग रहा है कि जो कलकत्ते में यह था वो उस टाइम पे अपराध हुआ, अर्थात का ने कलकत्ते में क्या किया है, अपराध किया है। लेकिन का वहाँ पे क्या साक्ष्य देता है कि नहीं, उस दिन मैं कलकत्ते में नहीं लाहौर में था, ठीक है ना। अब कलकत्ता से लाहौर टाइम तो लगेगा आने जाने में, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हुआ कि ये तथ्य सुसंगत हो जाएंगे कि का कहाँ था, लाहौर में था, और ये कहाँ पे अपराध किया गया, कलकत्ते में किया गया है। लेकिन यहाँ पे क्या है कि जब का है उसको साबित करना पड़ेगा कि वो लाहौर में था, तभी यहाँ पे ये सुसंगत होगा, ठीक है ना। और ये चीज़ कहाँ कहाँ सुसंगत हुई, सेक्शन 11 में, मतलब क्राइम कहीं और हुआ और आप कहीं और थे और आप पे आरोप है कि जहाँ क्राइम हुआ तो आप उस दिन वहाँ पे मौजूद थे, तो ये चीज़ इससे रिलेटेड प्रोविजंस कहाँ पे है, सेक्शन 11 में, ये सुसंगत हो जाएगा। तो I hope आपको ये समझ में आएगा होगा। तो यदि आपको कोई डाउट आता है, ठीक है ना, या फिर मेरे लेक्चर से रिलेटेड, या फिर आपको कोई क्वेरी है, तो आप मेरे इस इंस्टाग्राम की आईडी पर फॉलो कर सकते हैं। वहाँ पे आप मैसेज करिए, जो भी आपका डाउट होता है, आप सारे डाउट आपके पूरे क्लियर किए जाएंगे, ठीक है ना। तो आगे बढ़ते हैं। तो बात करें सेक्शन 12 की। सेक्शन 12 क्या बात करता है कि नुकसानी के लिए बादों में रकम अवधारित करने के लिए न्यायालय को समर्थ करने के प्रवृत्त रखने वाले तथ्य सुसंगत हैं। अर्थात कोई नुकसान के बादों में, नुकसानी के लिए बादों में, ठीक है ना, कुछ नुकसान किया गया, ठीक है ना, कोई मामला आया है सामने, अब वहाँ पे रकम कितनी अवधारित करनी चाहिए यदि न्यायालय को जानना है, ठीक है ना, और यहाँ पे कोई फैक्ट है मान लीजिए, और इस फैक्ट से क्या कर सकता है न्यायालय, और रकम निर्धारित कर सकता है, ठीक है ना। तो ये चीज़ क्या सुसंगत हो जाएगी सेक्शन 12 में। अर्थात कोई तथ्य है जो न्यायालय को इतना समर्थ बना रहा है कि उस तथ्य के आधार पर कुछ रकम निर्धारित कर सकता है, ठीक है। तो ये चीज़ कहाँ रिलेवेंट हो जाएगी, सेक्शन 12 में। तो सेक्शन 12 सिर्फ इतना ही बात करता है। उसके बाद सेक्शन 13, सेक्शन 13 बात करें तो जबकि अधिकार या रूढ़ी प्रश्नगत है तब सुसंगत तथ्य है। अर्थात यदि कोई अधिकार या फिर रूढ़ी, अर्थात जो परंपराओं चली आ रही है, ठीक है, बहुत दिनों से चली आ रही है रूढ़ी प्रथा, ये सब अगर इसके बारे में कोई प्रश्न आता है, न्यायालय में उठता है, तो वहाँ पर तो वहाँ पे ये क्या होगा, सुसंगत तथ्य होगा। रूढ़ी और अधिकार से संबंधित जो भी प्रश्न आएंगे, ठीक है ना, और उसके बारे में कोई तथ्य दिया जाता है तो कहाँ से रिलेवेंट होगा रूढ़ियों के बारे में, सेक्शन 13 में। और उसके बाद बात करें सेक्शन 14 की, तो सेक्शन 14 क्या बात करता है, मन या शरीर की दशा, ठीक है ना, या तो मन की दशा हो सकती है या फिर शरीर की कोई दशा हो सकती है, मेंटल या फिजिकल, या फिर शारीरिक संवेदना का अस्तित्व दर्शित करने वाले तथ्य, ठीक है ना। तब यहाँ पे क्या है, मन की कोई दशा, चाहे उसका आशय ज्ञान, सद्भाव, उपेक्षा, उतावलापन, किसी विशिष्ट व्यक्ति के प्रति वैमनस्य, वैमनस्य का मतलब होता है कि किसी के प्रति घृणा करना, ठीक है ना, इस टाइप का। तो यहाँ पे क्या है, जो आशय है, ज्ञान है, सद्भाव है, उपेक्षा है, उतावलापन, ठीक है ना, या फिर वैमनस्य, ये सब क्या है कि ये सुसंगत तथ्य हो जाएंगे। ये, ये क्या कहलाते हैं, मन की दशा कहलाते हैं ये।
और उसके बाद क्या है कि शारीरिक संवेदना की किसी दशा, अर्थात कि कोई बॉडली कोई ऐसा फैक्ट है, ठीक है ना, तो वो कहाँ से दर्शित हो जाएगा, उसका अस्तित्व दर्शित करने वाले तथ्य कहाँ से सुसंगत हो गए, सेक्शन 14 से सुसंगत हो जाएँगे। अब यहाँ पे एक इम्पोर्टेंट बात यह है कि जो स्पष्टीकरण नंबर 2 है वहाँ पे बताया गया पूर्व दोष सिद्धि भी सुसंगत होगी। यदि आप किसी भी व्यक्ति को उसके पूर्व दोष सिद्धि की गई, उसको पूर्व में क्या किया गया है, उसको सज़ा सुनाई गई है किसी कोर्ट के द्वारा, ठीक है ना, तो वहाँ पे उसकी जो पूर्व दोष सिद्धि है वो भी रिलेवेंट हो जाएगी सेक्शन 14 में। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है ना, तो आप इसको याद रखिए। उसके बाद है सेक्शन 15। तो सेक्शन 15 क्या बात करता है कि कार्य आकस्मिक या साशय था, इस प्रश्न पर प्रकाश डालने वाले तथ्य। अब यहाँ पे क्या है कि जो अगर कोई कार्य किया गया है, मान लीजिए ए ने बी के विरुद्ध कोई कार्य किया, ठीक है ना, या फिर कोई अपराध किया, अब यह जो अपराध या कार्य कर रहा है ये एक्सीडेंटली हो गया है, ठीक है ना, या फिर इसने इसका आशय था इसको करने का, या साशय इसने किया है, तो ये चीज़ बताती है कि धारा 15। अब अगर इससे रिलेटेड कोई फैक्ट आ रहा है कि आकस्मिक था, एक्सीडेंटली था, या फिर साशय कर रहा है वो कार्य, तो वो चीज़ क्या हो जाएगी, रिलेवेंट हो जाएगी section 15 of evidence act में। तो यहाँ पे बात करें तो जबकि यह प्रश्न हो कि कार्य आकस्मिक था अर्थात एक्सीडेंटली था, या फिर साहस से किया गया था, या किसी विशिष्ट ज्ञान या आशय से किया गया था, इस पर प्रकाश डालने वाला कोई भी तथ्य होता है, कोई भी ऐसा फैक्ट आता है तो सुसंगत होगा evidence act section 15 में। अब यहाँ पे एक एग्जाम्पल दिया गया है बैरेक्ट में, का पर यह अभियोग है, अर्थात का नाम का, का नाम का क्या है, व्यक्ति है, ठीक है, का नाम का व्यक्ति है जिस पर कोई आरोप लगा है कि वो अपने गृह, अपने के बीमे के धन का प्राप्त करने के लिए उसे जला दिया, अर्थात का पर क्या आरोप है कि इसने अपने घर को स्वयं जला दिया है, क्यों? क्योंकि उसको बीमे का धन चाहिए था, इसने कुछ एल आई सी करवा, मान लीजिए कुछ बीमा करवाया था, ठीक है ना, अपने घर का, और स्वयं जला दिया, क्यों? क्योंकि उसको बीमे की राशि चाहिए थी, बीमे का धन चाहिए था। अब यहाँ पर एक फैक्ट है कि का कई गृहों में एक के पश्चात दूसरे में रहा, अर्थात जो का था एक घर में रहा, ठीक है ना, फिर दूसरे घर में रहा, फिर तीसरे, ऐसे में एक एक करके रहा, ठीक है ना, और जिनमें से हर एक का उसने बीमा कराया था। अब मान लीजिए ए नाम का जो घर था उसका उसने भी बीमा कराया, बी नाम का घर था उसने उसका भी बीमा कराया, और उसके बाद जितने भी घर थे सब में बीमा कराया, ठीक है ना।
और सभी में क्या हुआ कि आग लग गई और सभी में आग लगी है और उसका बीमा उसको मिला है। तो जिन अग्निकांडों में से हर एक के उपरांत का को किसी भिन्न बीमा कार्यालय से धन मिला, इस नाते सुसंगत है कि उसने दर्शित होता है कि अग्निकांड आकस्मिक नहीं थे। अर्थात का ये का पर यह दर्शित किया जाता है कि जो अग्निकांड होते थे, ठीक है, उसका घर जल जाता था, वो क्या है, आकस्मिक नहीं थे, वो स्वयं जलाता था। ये चीज़ क्या हो जाएगी, रिलेवेंट हो जाएगी सेक्शन फिफ्टीन में। अर्थात यहाँ पे क्या हुआ कि जो का था वो अपने घर बनवाता, ठीक है, बीमा करवाता, और घा को अपने घर को क्या करता, जला देता था और उसको बीमा की राशि पर प्राप्त हो जाती थी। एक के बाद ऐसा करता रहा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हुआ कि ऐसा दर्शित होता है उससे कि वह अग्निकांड आकस्मिक नहीं थे, एक्सीडेंटली नहीं थे, वो स्वयं जलाता था बीमे की राशि के लिए। तो ये है सेक्शन फिफ्टीन। अब बात करें सेक्शन सिक्सटीन की, तो वो सेक्शन सिक्सटीन क्या बात करता है कि कारोबार के अनुक्रम का अस्तित्व कब सुसंगत है। अर्थात कोई बिजनेस कर रहे हैं, ठीक है ना, कोई व्यक्ति, तो उनके जो अनुक्रम है, उनकी जो प्रश्न क्या बोलते हैं, एक के बाद एक, हाँ, क्या किया जाता है, वहाँ पे डायरी बनाई जाती है, ठीक है, किसी लेखा जोखा रखने के लिए। तो वो कब उसका कारोबार से रिलेटेड जो भी अनुक्रम होगा कब सुसंगत होगा, उसका अस्तित्व कब सुसंगत होगा, इससे रिलेटेड यहाँ पे प्रोविजन दिया गया है। तो कारोबार के ऐसे किसी अनुक्रम का अस्तित्व जिसके अनुसार वो स्वभावतः किया जाता है, सुसंगत तथ्य। अर्थात ऐसा नहीं कि कभी कभार करता है, ठीक है ना, आज किया, पंद्रह बीस दिन बाद, एक महीने बाद करता है वो काम, तो ये चीज़ रिलेवेंट नहीं होगी। लेकिन वो चीज़ कि जो स्वभावतः किया जाता है, अर्थात डेली बाई डेली किया जाता है वो काम, तो वो क्या होगा, सुसंगत होगा। मान लीजिए वो लेखा जोखा में कर रहा है, ठीक है ना, आज किया कल किया, डेली कर रहा है, ठीक है, और यहाँ पे कुछ गड़बड़ हो गई या फिर यहाँ पे ज़्यादा रकम लिख दिया, तो ये चीज़ सारी रिलेवेंट हो जाएगी कहाँ पे, सेक्शन सिक्सटीन में। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। तो यदि आपको ये अच्छा लगा है तो लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि आने वाले वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और साथ ही साथ यदि आपकी कोई डाउट है, क्वेरी है, तो आप इस इंस्टाग्राम आईडी पर फॉलो कर लीजिए और वहाँ पे आप मैसेज करिए जो भी डाउट हो आपका, तो सारे डाउट आपको क्लियर किए जाएंगे। Thank you so much.